आज आप लोगों को होली सांग्स के लिए कुस्पेशल पैटन सिखाने वालों जो कि 23 बज़ते हैं क्यों कि होली के गाने जाहता थेज ही होते हैं जो कि गाने भज़नों में भी आपके लगेंगे पहले देखे ज़रा डेमस्ट्रेशन करता हूं फिर एक एक करके एक्स्पें कर लोगों ने नोटिस कि है यहां पर थप्की का जाधा यूज हो रहा था और यहां पर खोले बेस का ज्याबर यूज हो रहा था जो की कवाली में बहुत काम आता है बज़नस में एनर्जी कांड़ crater होती है इस लीए धब यह Holy Songs में भी energy मिलेगी आपको समय तो इस तरहां की ढूलक आपको बजानी है इसके लिए यह सारी चीजें शेखने के लिए आपको पूरी वीडियो देखने हैं आगे आगे करके देखेंगे कुछ नहीं सीखने को कुछ नहीं मिलेगा इसलिए पूरी वीडियो अच्छे से द मिस्टर अक्षी कुमार को यह देख लीजिए उनका नाम वहाँ पर प्रोफेशनल दोलक प्लेयर हैं बहुत यह अच्छी दोलक वजाते हैं तो यह दोलक उनकी दिमांड पर तैयार की गई है देखें क्या ही बढ़िया क्वालिटी है अगर आपको भी ऐसे best quality instruments चाहिए तो तो आप जरूर कॉंटेक्ट कीजिए अगर आपको requirement है चलिए जे और अगर दोलक तबला प्रॉपरली सीखना चाहते हैं तो उसकी classes भी जॉइन कर सकते हैं सबसे पहले मैंने pickup यूज की अब यह pickup थोड़ी different है याद होगा मेरी दुगुन की पहले की वीडियो थी उसमें मैंने यह pickup सीखाई थी थी थोड़ा different था वो है ताके टे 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 इस बार हम open bass यूज कर रहे हैं तो उसमें हमने थोड़ी changes किये हैं तो पहले यह सीखनी बहुत ज़रूरी है तो देखत टे के साथ bass slap टा के टे के साथ bass slap और ट अकेला समझे ताके टिट टाके टिट दो टाके टिट है हमारे पास पहले ताके टिट में टिट के टे के साथ bass slap बजाना है और दूसरे उसमें टे के साथ बजाना है तो देखे ज़रा slow में दिखा रहा हूं ता के टी टे के साथ bass slap और ता के ती के साथ बेसलेप अब इसमें क्या किया है open bass जब open bass add किया तो आखरी वाले तेट का धिट बन गया ठीक है तो ता के तेट ता के धिट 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 अब यह फिलर भी उसकिया था बोल है इसके बजाना कैसे है यहाँ पर बेसलैप का बड़ा काम है ता के साथ बेसलैप ठीक है जितनी बार ता आ रहा है बेसलैप तो ता गेता बेसलैप अब नेक्स पैटन अब नेक्स मैंने जो बजाया था बड़े काम का है और एक फास चलते वे फार एक्जामपल दोगर बजारे उसमें अजो वेराइटी लगाते है बहुत अच्छा लगता है ठीक है तो इसको भी सीख लीजिए डिफिकल्ट है थोड़ा सा बजाना कैसे है बेस लैप का बड़ा काम है धा धा तित थपकी इसके बाद धा तित टाके तित ताके धित थपकी इसके बाद स्लो स्पीड में और आपको शायद थोड़ा हैवी लग रहा होगा क्योंकि यह बाइक्रोफोन सी तना हैवी बेस यूनों हैंडल नहीं कर पाते हैं हमारी धोलक का बेस बहुत ही जादा वह होता है तो थोड़ा मैनेज कीजिएगा साउड कम करके देखेगा आगे बढ़ें तो इसमें दुगुन भी यूज की है मैंने बहुत सारे रंग बर्षे और बी जितने भी गाने होंगे हो लीके दुगुन का ही काम हुगा है उसमें ठीक है भजनों में तो बहुत ही लगती है आप लोगों को आती है फिर भी बता रहा हूं बजाना कैसे है दा त न क गी न दा पहले दा के बाद पॉस भी है दा तनक गिन दा पनक गिन दा तनक गिन दा अड़ थप की पैटन यह पहले भी सिखाए इसलिए शौ्ट में चिक्खाऊंगा इसी को खुला बेस यूज कर लिजे गे वह जाना कैसे है इसी को रिपीट करेंगे तो स्टार्ट लेने के लिए गे टेट तागे देट एंद धा टेट तागे देट उसको आप रिपीट करते रहेंगे इन सब पैटन्स को बड़े आराम से तयार कीज़ेगा भागेगा मत शुरू में हर चीज को पहले स्लो ही करना पड़ता आप दू सारे लोग सोचते हैं के वीडियो देखके ट्राइ करते हम से नहीं हो पाता यही रीजन है आप लोग स्लो करके बजाए चीजों को तब अराम से बज़ पाएगा तो यह सब चीज़े कर लिजिए आप किसी भी तरह के फास्ट गाने में होली बेस्ट गाने या फिर किसी भी भजन पर बहुत अच्छे से बजा पाएंगे कोई भी दिकत परिशानी हो कॉमेंट करके जुरूर बताइए वीडियो अच्छी लोगी लाइक करना मत भूले जाएगो सब्सक्राइब कर देजिए थैंक्स फो वाचिक